मैं Kapil kant Sharma एक बार पुनः आपके अपने YouTube channel maths with Kapil पर बहुत स्वागत करता हूं। आज हिंदी का बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है संधि। तो संधि को समझते हैं, Trick भी समझते हैं और सारी बातों को भी समझेंगे। और आज पढ़ेंगे हम संधि में भी स्वर सन्धि। <clears throat> संधि किसे कहते हैं? संधि का अर्थ है जोड़ना या मिलाना। किसे कहा जाता है? संधि को कहा जाता है। जैसे हड्डियों का जोड़ होता है उसे भी क्या कहते हैं? संधि कहते हैं। लेकिन हिंदी में क्या है, वो वर्णों का जोड़ संधि कहलाता है। संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर सन्धि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। संधि कितने प्रकार की है भैया? तीन प्रकार की। पहली है स्वर सन्धि, यह स्वरों के मध्य होती है। स्वर कौन कौन से हैं हमारे? ए, आ, ई, ई, उ, ऊ, रे, री, ए, आई, ओ, औ, ये सारे के सारे क्या है आपके स्वर हैं। तो इनके मध्य होने वाली संधि क्या कहलाएगी आपकी? स्वर सन्धि कहलाएगी। और स्वर सन्धि कितने प्रकार की है भैया? स्वर सन्धि है पांच प्रकार की। तो पांच प्रकार की है, उसमें सबसे पहली है आपकी दीर्घ स्वर सन्धि। दीर्घ स्वर सन्धि में क्या है? ह्रस्व या दीर्घ, ह्रस्व या दीर्घ, ए ई उ से परे क्रम से ह्रस्व या दीर्घ ए ई उ आए। मतलब ह्रस्व या दीर्घ का मतलब छोटा या बड़ा, छोटा भैया आ जाए या बड़ा, ए का ए छोटा भाई है तो आ बड़ा भाई है, ठीक है जी। छोटा उ आ जाए या बड़ा उ आ जाए उसकी बात है। आए तो दोनों मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, तो क्या हो जाएंगे? बड़ा हो जाएगा भाई। ए का ऐसे संपर्क होगा तो आ हो जाएगा, ठीक है। इसी कारण इसे क्या कहा जाता है? दीर्घ कहा जाता है, क्योंकि वो बड़ा हो रहा है। कैसे देखते हैं, ए का ऐसे मेल हुआ आ, आ का ऐसे मेल हुआ तो भी आ, और आ का आ से मेल हुआ तो भी आ, ए का आ से मेल हुआ तो भी आ ही आ जाएगा। छोटी ई का छोटी ई से मेल बड़ी ई हो जाएगा, मतलब किसी भी ई का मेल किसी भी ई से होगा तो वो बड़ी ई ही बन जाएगा। इसी तरह से कोई से भी ऊ का मेल कोई से भी ऊ से हो जाएगा तो बड़ा हो जाएगा। रीरी बड़ा होता ही नहीं, वो तो सिंगल ही है। किसी का एक बच्चा है, कहो बड़ा लाओ यही है भैया, छोटा लाओ यही है भैया, तो यहाँ बड़ा छोटा कोई झंझट ही नहीं है, सिंपल वो सिंगल ही है, तो ना उसमें कोई बड़ा है ना छोटा। एग्जाम्पल देखते हैं, परम प्लस अर्थ। अब बाद में क्या हो गया, परम में ए कहाँ रहा जी, लेकिन ध्वनि देखो, परम क्या रहा लास्ट में, ए की ध्वनि आ रही, तो ए का और अर्थ में आपको ए दिखाई दे रहा है, तो ये ए का ऐसे में हो गया, क्या हो गया भैया? परमार्थ। भाव प्लस अर्थ, भाव ए आ गया बाद में और अर्थ भावार्थ, ए का ऐसे मेल आ हो गया, आ का डंडा आ गया, आ का डंडा आ गया यहाँ पे। हिम प्लस आलय, हिम ए आया और आलय का आया, टोटल मिलके आ ही हो जाएगा हिमालय। मिथ्या प्लस अर्थी, आ का ऐसे मोल हो, मेल हुआ और आ बना।
विद्या प्लस आलय विद्यालय बन गया, आ का आ से मेल हुआ और आ बन गया। रवि प्लस इंद्र, रवि में कौन सी की मात्रा है? छोटी की, और इसके सामने क्या आया? छोटी, तो बड़ी ई हो गई, रविंद्र हो गया। इसी तरह से कपि प्लस इंद्र कपिंद्र हो गया। गिरी प्लस ईस गिरीश हो गया, बड़ी ई आई है लेकिन फिर भी बड़ी ही रही। रजनी बड़ी ई और ईस बड़ी ई है लेकिन फिर भी क्या रहनी है? बड़ी होनी, क्योंकि उससे तो बड़ा कुछ होता है नहीं भाई। भानु प्लस उदय का भानुदय हो जाएगा और लघु प्लस उर्मी का लघुर्मी हो जाएगा, सु प्लस उक्ति का सूक्ति हो जाएगा और पितृ प्लस ऋण का पितृण हो जाएगा। तो ये थी हमारी पहली दीर्घ स्वर सन्धि। दूसरी देखते हैं भाई, दूसरी क्या है? ए गुण संधि। ए या आ से परे, परे का मतलब बाद, छोटी बड़ी उ उ या री आए तो क्रम से ए ओ और अर, मतलब ई आ रहा है तो ए, ओ आ रहा है ओ और री आ रहा है तो अर हो जाता है। इसको यहाँ पर समझाया भी है हमने कि ए का छोटी से या बड़ी से या आ का छोटी से या बड़ी से मेल होता है तो ए बनता है, ए या आ का उ या बड़े उ से मेल होता है तो ओ बनता है, और ए का री या आ का री से मेल होता है तो अर बनता है। कैसे भाई? देव प्लस इंद्र का देवेंद्र हो गया, सुर प्लस ईस का सुरेश हो गया, राजा प्लस इंद्र का राजेंद्र हो जाएगा और महा प्लस ईस का महेश हो जाएगा। जो बाद में ध्वनि आ रही है उसे देखना है और जो सामने अक्षर आ रहा है उसे देखना है। नर, नर क्या आया लास्ट में ए आया और छोटी ई बनी तो इसकी मात्रा क्या होती है? एक ही तो होती है। ये जो ये होती है ना आई, इसकी होती है भैया दो मात्रा, तो यहाँ एक ही मात्रा चल रही है इनमें सभी में, ठीक है जी। सूर्य प्लस उदय, अब देखो सूर्योदय, ओ की मात्रा, ओ की मात्रा ये है और औ की मात्रा ये है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी चल रही है? ये वाली मात्रा चल रही है। हित प्लस उपदेश हितोपदेश, परम प्लस उपकार परम परोपकार, महा प्लस उत्सव महोत्सव, गंगा प्लस उर्मी गंगोर्मी, और देव प्लस ऋषि देवर ऋषि, देव अर ऋषि, देव अर ऋषि, अर की ध्वनि आ गई है बीच में। सप्त प्लस ऋषि सप्त ऋषि, महा प्लस ऋषि महर्षि और राजा प्लस ऋषि राजऋषि, ठीक है। इसी और ब्रह्म प्लस ऋषि ब्रह्म ऋषि हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं भैया, ये नंबर तीन संधि है हमारी वृद्धि संधि। ए या आ से परे ए आई ओ औ हो तो क्रम से आई और औ हो जाते हैं। देखो वृद्धि का मतलब भी बड़ा होता है, ठीक है ना, वृद्धि का मतलब भी बड़ा होता है और दीर्घ का मतलब बड़ा होता है, लेकिन दीर्घ में समान थे, लेकिन यहाँ पर है असमान। देखो ए या आ के बाद में ए आई ओ औ आ रहा है, ए आई आया तो आई बना और ओ औ आया तो औ बना। इनमें कौन बड़ा है सबसे? सबसे बड़ा इनमें चारों में ये है, और इन चारों में सबसे बड़ा कौन है? ये। तो वृद्धि मतलब बड़ा ही हो जाएगा यहाँ पे भी, लेकिन जो दीर्घ है उसमें समान होता है और इसमें असमान है। एक प्लस एक एकक, मत प्लस एक के मत एक के, सदा प्लस एव सदैव, तथा प्लस एव तथैव, महा प्लस ऐश्वर्य महाऐश्वर्य, लोक प्लस ऐषणा लोकेशना, परम प्लस ओज परमोज, वन प्लस औषध वनौषध, महा प्लस औषध महौषध और महा प्लस ओजस्वी महोजस्वी, परम प्लस औषध परमौषध। ये हो जाएंगे आपके पूरे एग्जाम्पल। नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई। अब यहाँ क्या बात है, ए आ का आ के बाद में कोई सा भी स्वर हो, जितने भी हमारे स्वर हैं वो सब की निपटारा यहाँ तक हो जाता है। मतलब अगर ए या आ शुरू में आ रहा, जहाँ पे संधि हो रही, जहाँ पे जुड़ रही है संधि, वहाँ से पहले अगर ए या आ की ध्वनि आ रही है और बाद में कोई सा भी स्वर आ रहा, तो वह केवल तीन संधि हो सकती हैं, दीर्घ, गुण या वृद्धि, इसके अलावा कोई नहीं हो सकती। अब इसके आगे की संधि में जो स्वर संधि बचती हैं उनमें शुरू में जहाँ पे संधि होगी वहाँ पे ए या आ का काम हो चुका है खत्म। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं भाई क्या है, यण संधि। जब ह्रस्व एवं दीर्घ ई ई उ ऊ तथा ऋ के बाद कोई भिन्न स्वर हो तो ई का य, उ का व और ऋ का र या अर हो जाता है। देखिए इस बात को समझेंगे, यहाँ पूरा चार्ट दिया गया है, आप आराम से यहाँ पे वीडियो को रोक कर पूरा चार्ट अपना स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ले सकते हैं। ई के का संपर्क हो रहा है अगर तो क्या आ जाएगा, बनेगा तो ये, लेकिन उसके बाद का अक्षर देखना आपको। ई के बाद में अगर आ गया जैसा आ तो उसकी मात्रा आ जाएगी। देखो ए की तो कोई मात्रा नहीं तो सेम रह गया, लेकिन आ की मात्रा होती है आ का डंडा, तो वो आ गया। देखो इस ये आया ए तो इसकी मात्रा आ जाएगी, एक मात्रा होती है ना वो आ गई। इसकी मात्रा देखो आई की होती है दो मात्रा, तो दो आ गई हैं इस पर, ठीक है जी। इसी तरह से ई पे आ, देखो ऊ की मात्रा छोटे ऊ की मात्रा आई, ठीक है, यहाँ बड़ा हुआ तो बड़े ऊ की, मतलब बनेगा तो ई का संपर्क इनमें से किसी से भी हो रहा तो यह है, लेकिन साथ में उसकी मात्रा भी आ जाएगी। सेम कंडीशन है ओ के साथ, ओ के साथ जो भी आएगा उसकी मात्रा आ जाएगी। ओ के साथ ए आता है तो वह बनता है, ओ के साथ आ आता है तो वा बनता है, ओ के साथ ए आता है तो वे बनता है और आई आता है तो वही बनता है। इसी तरह से ओ के साथ ई आता है वी और बड़ी तो उसकी मात्रा आ जाएगी, मतलब मात्रा आनी है इनके साथ। देखते हैं भाई एग्जाम्पल से समझते हैं चीज़ों को। अति प्लस अधिक का अत्यधिक, इति प्लस आदि का इत्यादि, यदि प्लस अपि का यद्यपि, अति प्लस आवश्यक का अत्यावश्यक और वी प्लस आवरण का व्याकरण और प्रति प्लस एक का प्रति एक। इस संधि की एक पहचान और है कि जहाँ पर संधि होगी वहाँ पर होता है भैया आधा अक्षर, आधा अक्षर होता है। देखिए जहाँ पर भी संधि हो रही है कोई से देखो नी प्लस ऊन न्यून हो गया शुरू में ही आधा। संधि कहाँ हुई, जहाँ पर संधि हुई उससे पहला अक्षर होगा। देखो प्रति में तय आधा हुआ था, we plus ऊ का हो गया व्यू, देखो वह आधा हुआ है। अति प्लस आचार का अत्याचार तो तय आधा हुआ। जहाँ भी संधि हो रही है आप पूरे एग्जाम्पल देख सकते हैं, कोई सा भी एग्जाम्पल देखें तो सभी में ये नियम लग जाएगा। और साथ साथ मैंने जो बात बताई है यह आएगा और उसकी मात्रा भी आएगी, ठीक है जी। मतलब ये समझ लें जहाँ पर संधि हो रही है अगर वहाँ पर यह या वह बन रहा है, यह या वह बन रहा है, साथ साथ यह या वह से पहले जो अक्षर आ रहा है वो आधा भी है, तो वहाँ पर आपकी बिल्कुल क्या हो जाएगी भैया, यण संधि हो जाएंगी। सारे एग्जाम्पल आप आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपकी जो स्वर सन्धि है, पांचवी संधि, वो होती है अयादि। अब देखो मतलब ए आ ई आई उ औ, ये इनका काम हो चुका है ख़त्म री तक। अब ए आई ओ औ बचे हैं, तो इनसे पर अगर कोई भिन्न स्वर आए तो क्या बन, बन जाता है, आए आए औ या आओ बन जाता है। यहाँ पर भी वही बात है, मात्रा का खेल है। देखो ए के बाद में ए आया तो आय आया, लेकिन आया तो आय हो गया, मात्रा आ गई, ठीक है जी। इसी तरह से देखो ओ के बाद में ई आया तो आ भी हुआ, मात्रा आ गई, मात्रा जरूर आनी है उसकी, इसका ध्यान रखना, बननी वही बात है। एग्जाम्पल से देखते हैं, यहाँ पर आप वीडियो को स्किप करके रोक कर देख सक देख देख सकते हैं, उन सारी चीज़ों को नोट कर सकते हैं। शे प्लस अन का शयन हो जाएगा, ने प्लस अन का नयन हो जाएगा, ने प्लस नयन अयन का नयन और चे प्लस अन का चयन, ने प्लस अक का नायक, गे प्लस अक का गायक, गे प्लस अन का गायन और विनय प्लस अक का विनायक, पो प्लस अक अन का पवन और भो प्लस अन का भवन, पो प्लस अक का पावक और नो प्लस इक का नाविक, पो प्लस इत्र का पवित्र और भो प्लस उक का भावुक। ये सारे के सारे हो जाएंगे आपकी पांचों की पांचों संधि। तो आज आपने देखी है हमारी जितनी भी स्वर सन्धि होती हैं, स्वर सन्धि को समझा है आपने, आराम से देखें। यहाँ से आपके पेपर में एक क्वेश्चन बिल्कुल आने की संभावना बनी रहेगी। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको व्यंजन संधि भी देंगे। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए धन्यवाद।